पुजाब्य किचन में आपका स्वागत है आज हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं मूली और मिर्च गाचार यह जो मैं आपको अचार बनाने सिखा रही हूं इस सर्दियों में खाना बहुत ही अच्छा लगता है इससे पहले मैंने गोबी गाजर और मिर्च का अचार बनान आपको जो कि सर्दी के मौसम में ही बनते हैं और सर्दी के मौसम में भी खाने में बहुत जादा अच्छे लगते हैं कि सर्दी के मौसम में ही है जो मूली है वो हमें खाने में बहुत जादा टेस्टी लगती है वैसे तो गर्मी में भी आती है लेकिन सर्दी के मौसम का इसका अनंद है वह अज़ाए दहों गूर्फ लेकिन मैनने कट आहिए इसके लिए मैंने पकतों किया है इसको मैंने तेय एक मिर्ची स्वा यह देखिए ऐसे आप में जो मिर्ची है उसको यह रख दूंगी साइड पे और जो हमारी मूली है इसे मैं देड़ दो घंटा थोड़ी सी दूप लगाऊंगी तांकि जो इसमें जो पानी होता है वो थोड़ा सा सूख जाए ज्यादा पानी हमें नहीं सुकाना इसको दो कांटे हो चुकिया है ते हुणों ना विच बिल्कुल भी पानी नहीं रहा आ देखो जी बिल्कुल सुक चुकी है ते हुन मैं की करांगी एदी हरी मेर्चा ओ यह दे विच्छे मिक्स करदांगी विसी थाड़ी दे विच्छी अचार बनावांगी से प्रोसेस ना एक चामच जीना लिए इस लाघ जाएँ दो Doch मyoisen मेंसषाऊंफ लिया यहाँ एक चामच मेना में मेति दाना लिए ते पहला में चारा नू आ देखो जी प्राइपन रख दीता है ते गैस चलादा नहीं है ते पहला इना नू चारा नू मैं थोड़ा जा रोस्ट करूँगी थाकि इना जी जड़ी नमी आ ठोड़ी जी काट जावे ते इनू जादा नहीं पकाना सिरफ इना जोड़ा सिल्ला इना चारा नू ही मैं रोस्ट करूँगी उस तो अलावा देखो चार चम्चे में राई लेई है इनू मैं ऐसे तरह ही मिक्सिंग जार बीच पाकी ग्राइन तरदरा पीछ लोंगी इनू मैं रोस्ट नहीं करूँगी ते उस तो अलावा आई को कॉली मैं सासो तेल लिया है एथे इनू मैं उसे तरह ही गरम करांगी तो करम करके ठंड़ा कर जीरा जिनने मसाले में पहला पाई थे उनने ही में हुन पारी है क्योंकि सेमी कोईंट की दे विचे मेरे को समाना मैं मुली भी नहीं लेए जिननी मैं पहला गोबी और गजर दे विचे गोबी जूस करी थी ते आलो जी इदे नार ही मैं थे सौफा दनी है आहूं मैंना पंडे मिन्ट है आणा जिर्म हो श्यां के नहीं जादा नहीं आलो जी और नूइस्त तरह चपा प्लेट बिच कर लोगिंगा थे सब्सक्राइब मिक्सिंग कर दे लूगे जार पेस लो जाचा आख मासाले नहीं कि ध्ट्र तक प्लेट भीच नूगा तक भीच कर लोगए जणे थंडे हो रहा है तर तक मैं की करोंगी जड़ा मैं शरों दी तेल ले आ है कोली लोजी इनूं कर लानी है त्थीकि इनूं असी गरम करके फिर ठंडा करना थोड़ा ज़ा उस तो बाद ही या ज़ी प्रचार वीचे दूस करना है इसलही आ लोजी मेडियों फ्लेम ते ज हो चुकिया ते होने मिक्सिंग जार है अनु मेरा पीस को टौक़िके पीश कट्ट ईपना की ते नाडी में मरिवी या नो पीस के लिए आनीया आलो जी यह शादा रोस्टर मसाले इन्हों में एतना द्रादरा पीस लिया थे यह राई वी में पीस लिया है थे हो यह दुह बिल्कुल रेडी हो चुके हैं सब्सक्राइब भी गरम हो चुका है थे ओना जोड़ा अब देखो जी ते देखो एक नदेड़ चमच हल्दी ते मेना नू चेंगी तेल देविची मिक्स करतां दी अब देखो जी ते पानी बहुत जरूरी है क्योंकि इसना खुश हुई वड़ी वड़ी आंदी आज देखो जी होना सी फोड़ा जा पहला थंड़ा होन दमागे तेल नू उस तो बाद ही असी इसनू अचार वीचे एड़ करांगे अलो जी तेल साधा थोड़ा थंड़ा हो चुकिया ते वनसी अचार नू चल देखो जी में दो चमच मेरे पास टी स्पून है मैं दो चमच नमक लिया है ते दो चमच ही रेड चीली पॉडर लिया है ते अज सुके मसाले तो नो पहले ही तखा चुकी यां ते राई पहला करते हैं ज़ादा चाहिए नमक और कि जादा पॉन चाहिए ज़्यादा भी पास आगदे। पर मैं दो चमच ही पाई है टेस्ट दे कोड़ी अगद ऑने ज़्यादा पसंद आ तो पासम आगए आदेखो जी हाँ मैं लाल में सी पाती देविच एदे नाली याज़े मसाले असी पुन्य शी ओ पादीते इस दे नाली आदेखो जी राई जीड़ी चार चमच मैं लई ती ओभी पादीते यह ते पहला में ना सारियां चीज़ानू चमचे दे नाल मिक्स कर लगनी है उस तो बाद असी देविचे तेल एड करांगे आलो जी मैं सारे मसाले अचार देविचे मिक्स कर देते हैं ते होनसी पावांगे तेल आदेखो जी तेल पान तो पला तुसी फे इसनों चंगी तरह हला लाल है थांकि जड़ी हल्दी है या हिंगों नीचे ना बैठी होवे पूंड में एड विची रख देता है ते होनसी प्राइपेन नो ठाके आदेखो जी एतना चंगी तरह है इनो प्राइपेन नो हिला के ते जड़ा तेल वुच आर देविचे मिक्स कर दोंगे आ देखो जी मैं थोनू पहले ही गया सी कीनों चंगी तरह हला के पाना ताकि ज आदे विचनो चोड़ दो जड़ा तेल आ ते ते तेल और मसाली पाई है इनो चंगी तरह है ता स्पून दी हल्पना मद आद देखो जी एदना मिक्स करो आद देखो जी मैं सारे मसाली देविचे मिक्स कर लें आदेखो साणा मूली और मिर्च दाचार बनके रेडी हो आदेखो जी मैं एक कंटेनर ले रहे हैं मैं पहला वी तो नहीं दस्यासी कि जिस भी डब्बे देविचे चाहे हो कांच दाए जा प्लास्टिक दाए तुसी अचार परना है ता पहला वनों दो दीन तुपलवानिया चंगी तरह ता कि उदे विच कोई स्मेलन आ रहे अग पाने नहीं होना चाहिदा बिलकुल वी क्योंकि अचार अगर खराब हुन दा था में कारण एक जादा तो अडब गिल्ला या फिर तुसी जदो अचार कड़ें आता गिल्ले हाथ नालों कड़ें जा अगर तुसी स्पून नाल भी कड़ें तो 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 फोड़ा स्पून देकर एक बदिया चलूगा आ देखो जी रेडी हो चुक्या ते अंवह नूपार दनी है इस कंटेनर देविचे आ देखो जी इस तरह सेमी प्रोसेसा में पहला फिर असी कि जिस तरह में गोबी गाजल मिर्च दाचार पाया सीमी उसे तरह ही मूली और मिर्च दाचार पाय के रेडी हो चुकिया है जे कर तो अनुए मेरी अचारदी रस्पी पसंद आई है तब प्लीज प्लीज मेरे पजाबी किछा चैनल नो सस्क्राइब करो लाइक एंड शेयर करो ते कमेंट करके जुरूर दस्ते हो कि तो अनुए मेरे अचारदी रस्पी कि दादी लगी थैंक कि लो कि दो भी जाइक प्लीज मेरे बख्ब्स आई पी बग्ष डो ऊनुए मेरे जाई दीकार नोगी कि झाब बख्ब्स प्लीज